Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज इस वीडियो में मैं आपके साथ आई और हुक की पट्टी को अटैच कर कैसे करते हैं वो शेयर करने वाली हूँ, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तो मैंने अपने ब्लाउज़ के फ्रंट वाले पार्ट के ये दोनों ही पीसेस तैयार कर लिए हैं टक्स डाल के, और मैंने इधर ये कॉटन की जो हमारा लाइनिंग वाला फैब्रिक है उसमें से पट्टी कट कर ली है। एक हमारी डेढ़ इंच की पट्टी मैंने कट करके रखी हुई है और एक मैंने ढाई इंच की डबल लेयर में मैंने ये पट्टी कट की हुई है। तो जो ये हमारी पट्टी है ये हमारी हुक के लिए पट्टी रहती है जिसमें हम हुक अटैच करते हैं। तो हम सबसे पहले अपने ब्लाउज़ का दोनों ही पीसेस को आमने सामने करके मैं आपको दिखा रही हूँ। तो मेरी साइड से ये मैं देख रही हूँ, तो ये एक साइड में राइट लेफ़्ट हैंड साइड में इधर मैं हुक की पट्टी अटैच करूँगी और उधर राइट साइड में मैं इधर आई के लिए पट्टी अटैच करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने ये वाला पार्ट इधर ले लिया है और इस पर हम अपने हुक की पट्टी को अटैच करेंगे। तो मैंने ये इस तरीके से डबल फोल्ड कर ली है। जो हमारा लाइनिंग वाला फैब्रिक है उसमें से मैंने ये इस पट्टी को कट करके रखा हुआ है। एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए हम इस पट्टी को पक्की सिलाई लगाते हुए स्टिच करेंगे इस तरीके से। तो यहाँ पर जो एक्स्ट्रा इसकी लेंथ है उसको मैं कट कर दे रही हूँ और इस तरीके से फोल्ड करते हुए हम इसकी Stitching करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने इसकी सिलाई को कंप्लीट कर लिया है। अब मैंने इसको सीधा इधर कर लिया है और यहाँ पर हम एक बैठी सिलाई और यहाँ पर अटैच कर देंगे ताकि ये पट्टी हमारी फिनिशिंग के साथ फोल्ड हो जाए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने इसकी Stitching कंप्लीट कर ली है। अब हम इस पट्टी को इस तरीके से फोल्ड करेंगे और ये आप चाहे तो इधर इधर पक्की सिलाई लगा सकते हैं किनारे पर। मैं इधर तुरपाई करूँगी तो उसके लिए मैंने यहाँ पर बड़ा बखिया करते हुए रफ सिलाई लगाई है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने हुक की पट्टी को अटैच कर दिया है। यहाँ पर मैं बाद में तुरपाई करके इसे तैयार कर लूँगी। अब हमने अपने ब्लाउज़ का दूसरे वाला हिस्सा ले लिया है। अब हम इस पर अपने आई के लिए पट्टी अटैच करेंगे। ये हमने डबल लेयर में हमने इधर रखा हुआ है, तो हमने अपने ब्लाउज़ का रॉन्ग साइड इधर रख लिया है इस तरीके से। और ये दो लेयर में मैंने इधर फैब्रिक लिया है, एक हमारा मेन फैब्रिक है और एक लाइनिंग वाला फैब्रिक है। तो हमें रॉन्ग साइड से इसे इस तरीके से एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए इसकी Stitching करनी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से मैं नीचे की तरफ से इसे फोल्ड कर ले रही हूँ पहले, और यहाँ पर हमने इसकी पक्की सिलाई इधर कंप्लीट कर ली है। अब इसके बाद यहाँ पर हम इसे फोल्ड करना है इस तरीके से, और एक यहाँ पर बैठी सिलाई हम इसमें लगा देंगे ताकि ये जो हमारी पट्टी हमने जो अटैच की हुई है ये आसानी से हमारी फोल्ड हो जाए। ये हमारी बड़मा पट्टी रहती है, ये हमें इसके ऊपर इस तरीके से फोल्ड करनी है ऐसे। तो यहाँ पर हमारे आई बनकर हमें इधर तैयार करनी है। इस तरीके से मैं इसे फोल्ड कर ले रही हूँ और किनारे से हमें यहाँ पर सिलाई लगाते हुए जाना है।
बिल्कुल किनारे पर हम ये सिलाई लगाते हुए जाएंगे फिनिशिंग के साथ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं हल्का हल्का इधर से फोल्ड करते हुए बिल्कुल किनारे पर इसकी Stitching कर रही हूँ। ये पट्टी हमारी एक बराबर चौड़ी रहे उसका हमें ध्यान रखना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने किनारे पर एक सिलाई लगा दी है। अब इसके बाद यहाँ पर मैं एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए एक और इधर डबल सिलाई लगाकर इसे तैयार कर लूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने अपनी आई के लिए भी पट्टी को अटैच कर लिया है। बहुत ही फिनिशिंग के साथ ये हमारी दोनों ही पट्टी अटैच हो गई हैं। मैं आपको इन्हें बराबर मिलाकर दिखा रही हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ये जो दोनों हमने टक्स लगाई हुई हैं ये हमारी एक बराबर मिली हुई हैं, इसका भी हमें ध्यान रखना होता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने इसकी Stitching को कंप्लीट कर लिया है। अब मैं इधर आई और हुक के लिए भी निशान लगाकर आपको दिखा देती हूँ कि किस तरीके से मैं आई और हुक के लिए निशान लगाती हूँ। इन पट्टियों को इस तरीके से हमें एक बराबर रखना है और ऐसे डेढ़ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए, बीच में गैप छोड़ते हुए हमें सारे ही आई और हुक के लिए निशान लगा लेने हैं। आप चाहें तो इधर इंची टेप की हेल्प से भी निशान लगा सकते हैं। मेरे को इसकी आदत है तो मैं इस तरीके से अंदाजे से ही सारे निशान लगा देती हूँ। फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आई तो please like, share and comment and subscribe my channel. Video को एंड तक देखने के लिए थैंक यू सो मच।